हेलो फ्रेंड्स, देखिए आज मैं अपनी जूस की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। चार ग्लास जूस के लिए मैंने एक चुकंदर लिया है, छः गाजर है और ये है चार किन्नू, तीन आंवला, दो अनार। इन सबको मैं ना छील के साफ़ करके और फिर मैं इसको बनाती हूँ। पहले इनको साफ़ कर लेती हूँ। ये देखिए मैंने सारे छील के साफ़ कर लिए हैं। आंवला को भी काट लिया है, चुकंदर को भी छील दिया है, अनार मैंने छील के रख लिए हैं और चार किन्नू भी मैंने छील के रख लिए हैं। गाजर को और इसको भी मैं कट कर लूँगी छोटे छोटे में, क्योंकि जूसर मुझे चलाना है चुकंदर को। देखिए हमने सारे कट कर लिए, गाजर को चुकंदर को भी कट कर लिया है, क्योंकि जूसर में ही नहीं तो वो बड़ा बड़ा लंबा लंबा डालो ना कभी कभी काफ़ी फंस सा आता है। और ये मैं इसमें से जूस बनाकर अपना ये मेरा कांच का वो है, इसमें रख लेती हूँ। ये मेरा डेली का रूटीन है, विंटर के लिए स्पेशल ये मेरा बनाती हूँ मैं। मतलब हम डेली हम लोग पीते हैं, हम चार जने हैं तो चार जनों के हिसाब से मैं डेली का ये जूस बनाती हूँ। तो मैंने सोचा कि आज मैं अपनी रेसिपी आपको शेयर करूँ कि मैं जूस में क्या क्या जो वेजिटेबल भी हैं, देखिए वेजिटेबल्स भी हैं और थोड़ा सा अनार और किन्नू डाल के फ्रूट्स भी डाल दिए हैं। बहुत ही टेस्टी होता है, आप जूस बनता है। पहले मैं देखिए इसमें जूसर में अनार डाल दूँगी, जितने दो अनार थे दोनों अनार कंप्लीट इसमें डाल दिए मैंने। और इसके साथ जो मेरे कट किए थे ना गाजर और चुकंदर, थोड़े वो भी डाल दूँगी। और आंवला जितने मैंने चार तीन आंवला था वो भी काट के इसमें डाल दिए हैं। और इस तरीके से पहले मैं ये जूस निकालती हूँ। ये थोड़ा गाजर डाल दिया, थोड़ा चुकंदर डाल दिया। बहुत अच्छी मशीन है, फ़िलिप्स की है, बहुत अच्छी मशीन है, अच्छा जूस निकलता है। मतलब काफ़ी साल से है मेरे पास और हर विंटर में मेरा इस इसी में मैं बनाती हूँ। और देखिए ये कितना हेल्दी जूस है ना, ये बहुत हेल्दी जूस है। मतलब विंटर में तो आप मतलब इतनी वैरायटी हो जाती है जूस बनाने की ना, तो पीना चाहिए। लोग पालक भी डाल सकते हैं, डालते हैं और आपका टमाटर डालते हैं, अदरक डालते हैं, लेकिन हम बच्चे पसंद नहीं करते, तो मैं सिंपली तरीके से इस तरीके से जूस बनाती हूँ ताकि बच्चे भी पसंद करते हैं। इसमें मैं नमक और काला नमक और भुना हुआ जीरा डाल के इनको मिला के देती हूँ। देखिए अब ये दोबारा दोबारा और डाल रही हूँ। इस तरीके से मैं सारा जूस बना लूँगी। अब मैं एक किन्नू भी डाल दूँगी इसमें और ये सब मिक्स करके मेरा देखिए अब दोबारा से एक बार और प्रेस करूँगी और जूस देखिए कितनी जल्दी निकलता है, कितना अच्छा निकलता है। देखिए इस जूस को ना इस तरीके से मैं सब निकाल लेती हूँ और फिर इसको छन्नी से ना छान लेती हूँ, क्योंकि ना वो मोटा मोटा सा कुछ आता है, एक्सट्रैक्ट आते हैं तो बच्चे पसंद नहीं करते। तो देखिए पूरा मेरा ये जग फिल हो गया है जो मेरा जूसर का था। वहाँ नीचे मैंने कटोरी लगा दी ताकि वो डिप डिप करके गिरता है ना किचन ख़राब होती है। देखिए इतना जूस निकल गया है एक पूरा। फिर मैंने इसको मतलब छान के ना इसको इस जार में भर लिया कांच के। इसी में मैं डेली का डेली बना कर रख लेती हूँ और दो गिलास में अभी निकाल रही हूँ और चार गिलास जूस बनता है मेरा इतनी सामान से।
और जो इसका जो जूस का जो वो निकलता है ना मतलब जो जो भी जूस का निकलता है कचरा, वो मैं फेंकती नहीं हूँ, उसका भी मैं खाद बनाती हूँ। और जो उसके किन्नू के जो निकलते हैं कवर, उसका मैं लिक्विड खाद बनाती हूँ। और इस तरीके से मेरी सारी चीज़ यूज़ भी हो जाती है, क्योंकि मेरा टेरेस गार्डन है, वहाँ मैं गार्डनिंग करती हूँ और जूस का जूस मिल जाता है। ये डेली का डेली का रूटीन है मेरा। और देखिए, अभी पूरा विंटर में हमारा जितना है उतने के मैंने पीछे खाद ही बनाई है। एक वीडियो में डालूँगी कि वो मैं कैसे बनाती हूँ। देखिए, इतना मेरा निकल गया है। दो ग्लास निकाल लिए, दो ग्लास उसी के अंदर है। बाद में इसको हम करेंगे, जब पी, जब पीना शुरू करेंगे, इसमें सिंपली काला नमक और भुना हुआ जीरा बस डाल के इतना पीते हैं। इसमें हम नींबू भी डाल सकते हैं फ्लेवर के लिए, मैं नींबू वगैरह नहीं डालती हूँ। बस इतना सा वीडियो देना था। पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब।